नमस्कार, मैं शिवांग द्विवेदी और इस वक्त हम मौजूद हैं IIHM भोपाल में और यहाँ पे हमारे साथ जुड़े हुए हैं यहाँ के प्रिंसिपल डॉक्टर रोहित सरीन सर और हम इनसे जानेंगे इनकी जर्नी के बारे में और किस तरह से ये यहाँ के बच्चों का फ्यूचर देखते हैं और इन सब चीज़ों से हम इनसे बात करेंगे।
नमस्कार, डॉक्टर रोहित सरीन प्रिंसिपल IIHM भोपाल। मेरी जर्नी बहुत सिंपल है, मैंने इसी कॉलेज से पढ़ाई की है, तो ये मेरा सौभाग्य है कि आज से तीस साल के बाद मैं यहाँ पर इसी कॉलेज का प्रिंसिपल बना हूँ। तो ये सिंपल जर्नी में हार्ड वर्क, डेडिकेशन, पैशन कुछ इंपॉर्टेंट वर्ड्स हैं जो जुड़े हुए हैं, जो कि हम चाहते हैं कि हर विद्यार्थी के जीवन में ये लागू हो। और आप रेगुलर अपने कार्यकाल में काम करते जाइए, परफॉर्म करते जाइए। लिमिट्स, सक्सेस, इसकी कोई सीमा नहीं है, वो आपको ऑटोमेटिकली आपके काम के हिसाब से मिलती जाएगी। तो जब भी मेरा कभी भी अपने किसी भी विद्यार्थी से सामना होता है तो मैं उनसे सबसे पहले अपनी ही जर्नी शेयर करता हूँ कि यहाँ पर पहुँचने के लिए हमने कुछ खास मतलब ऐसी कोई ग्रेट अचीवमेंट्स नहीं की, पर हमने अपने काम बहुत दिल से किया, शिद्दत से किया और कभी भी उसमें कोई कमज़ोरी नहीं दिखाई।
सर, जैसे कि अभी एक प्रिंसिपल काफ़ी एक गरिमामयी पद होता है, आप वहाँ पे हैं और आप अपने बच्चों का भविष्य किस तरह से देखते हैं कि और निखार सकें, जैसे आजकल के युवा तबका और IIHM मतलब कि होटल मैनेजमेंट की तरफ रुझान हो रहा है, तो उनके लिए सर क्या मैसेज रहेगा आपका?
हमारा यही मैसेज है कि जब हमने ये पर्टिकुलर प्रोग्राम किया था तो उस वक्त ये सिर्फ होटल से ओरिएंटेड प्रोग्राम था, ज़्यादा इसमें अलग अलग सेक्टर्स और इंडस्ट्रीज़ की इतनी ज़्यादा अपॉर्चुनिटीज़ नहीं थी, जो कि आजकल काफ़ी मिल गई है बिकॉज़ इंडिया में एक अलग से ही रेवोल्यूशन हुआ था, तो जिस कारण से रिटेल सेक्टर और वो सारे सेक्टर्स जो हैं ओपन हो गए हैं। तो हम चाहते हैं कि हमारा बच्चा रिटेल में भी जाए, हॉस्पिटल्स में भी जाए, ट्रैवल में भी जाए, रेलवेज़ में जॉब है, और मतलब वो एक होटल का पर्टिकुलर कल्चर जो है वो बहुत वास्ट हो चुका है। और IIHM भोपाल का जो एल्यूमिनाई है, पास आउट स्टूडेंट है, उनका इतना स्ट्रॉन्ग नेटवर्क है कि हमें किसी भी कंपनी को बुलाने की ज़रूरत नहीं पड़ती, वो खुद ही हमें आने की मतलब गुजारिश जिसे कहते हैं भेजते हैं और हम उनको वेलकम करते हैं और हमारे बच्चों के साथ बहुत ही बढ़िया ट्रीटमेंट और आने वाले समय में हम चाहते हैं कि ये अपने आप को इसी तरह से ढालें।
तो सर, जैसा कि बताया कि यहाँ पे नेटवर्क अच्छा बन जाता है यहाँ पे पढ़ाई करने के बाद, तो अगर हम बात करें कैंपस की, यहाँ से निकलने के बाद बच्चों को कैसा कैसा कैंपस मिलता है सर, उसके कुछ उदाहरण मिल सकते हैं?
मैंने आपको जैसे शेयर किया कि बहुत अच्छे five star four star hotels, अच्छे क्यू एस आर जॉइंट्स होते हैं, जैसे स्टारबक्स, मैकडोनल्ड्स, डोमिनोज़ और अलग अलग हैं। उसके अलावा रिटेल चेन्स हैं जैसे Pantaloons, apparels, Aditya Birla group, Reliance, DMart, इन सब में ओपनिंग्स अवेलेबल हैं। हॉस्पिटल्स, हमारे कई आ, मेरा अपना बैचमेट अनमोल शर्मा इस वक्त मेदांता दिल्ली का जनरल मैनेजर ऑपरेशंस है, तो मतलब वो भी एक अपॉर्चुनिटी ओपन है। फिर आप इंडियन रेलवे कह लीजिए, आईआरसीटीसी कह लीजिए, कोई भी ट्रैवल कंपनी कह लीजिए, कोई एयरलाइन सेक्टर कह लीजिए, कोई इवेंट मैनेजमेंट कह लीजिए, तो हर जगह हमारे बच्चों की बहुत ज़्यादा डिमांड है। इसी कारण से मैं आपसे शेयर करना चाहता हूँ कि मतलब मैं ये समझता हूँ कि हिंदुस्तान में पहला नहीं तो हम टॉप फाइव में ऐसे कॉलेजेस में होंगे जहाँ पे आज की डेट तक बयालीस कंपनियाँ प्लेसमेंट के लिए आ चुकी हैं और कुछ ना कुछ लेके गई हैं। और हमारा प्लेसमेंट टचवुड आईआईटी से बढ़िया है, हंड्रेड परसेंट प्लेसमेंट है।
ये सर काफ़ी सही चीज़ बताई आपने, हंड्रेड परसेंट प्लेसमेंट है यहाँ पे। सर जैसे अभी भी इतना मतलब वास्ट कल्चर हो चुका है, फिर भी कुछ ऐसे अभिभावक हैं जो होटल मैनेजमेंट को नहीं पहचान पा रहे, नहीं समझ पा रहे और कुछ बच्चे करना चाहते हैं होटल मैनेजमेंट, तो सर उनके लिए कुछ ऐसा मैसेज कि सिर्फ होटल मैनेजमेंट होटल तक ही सीमित नहीं है?
देखिए, एक थोड़ा सा सेटबैक लगा था कोविड के कारण, क्योंकि हमारी इंडस्ट्री सबसे ज़्यादा सफ़र की थी और काफ़ी ज़्यादा ले ऑफ हुआ था, काफ़ी लोगों को छुट्टी पे भेज दिया गया था, क्योंकि होटल्स में बिजनेस नहीं था, क्लाइंट नहीं था, कस्टमर्स नहीं थे, तो उनको रेगुलर सैलरीज देने में, जिस कारण से जो ये कोर्स 2019 तक बहुत पीक पे चल रहा था, इसका सडन डाउनफॉल आया और वो करीबन करीबन तीन साल तक था। पर अब धीरे धीरे फिर ये काफ़ी ऊपर उठ रहा है, क्योंकि जैसे मैंने आपसे पहले भी शेयर किया कि जहाँ जहाँ भी हम देखते हैं कि फ्रंट ऑफ द हाउस, मतलब अगर एक नॉर्मल किसी ने किसी से बात भी करनी है, एक अच्छा स्टोर मैनेजर भी है, तो वो हमारे पर्टिकुलर बच्चे को पसंद करता है, क्योंकि हमारे बच्चे की सबसे ज़्यादा खासियत है ग्रूमिंग। जिस हिसाब से वो अपने आप को बढ़िया से सूट अलग अलग यूनिफॉर्म्स में पहनते हैं, प्लस उनका हेयर स्टाइल, कोई बड़ा हुआ हेयर स्टाइल नहीं है, प्लस उनकी शेविंग, प्लस उनके शूज़। तो ये हम मानते हैं कि डिफेंस के बाद अगर सेकेंडरी जो बेस्ट वेल ग्रूम्ड जॉब है वो शायद होटल मैनेजमेंट का ही है।
तो मतलब कि यहाँ पे इन सब चीज़ों के साथ साथ पर्सनैलिटी डेवलपमेंट, ग्रूमिंग और अपीयरेंस पे भी ध्यान दिया जाता है।
जी।
तो सर अगर इन सब चीज़ों की बात हो गई तो अगर फ़ीस स्ट्रक्चर की बात करें कि कोई अगर न्यू जनरेशन अभी आके इसको करना चाहती है तो कितना उसको फ़ीस स्ट्रक्चर का बिल्डअप करना चाहिए और क्या उसको आगे चल के अपॉर्चुनिटीज़ मिल सकती हैं जो वो लाइफ में उसको सेव कर सकता है या कितना इनकम हो सकती है?
जैसे कि आप जानते हैं कि ये सेंट्रल IIHM है, भारत सरकार का कॉलेज है, तो फ़ीस स्ट्रक्चर तो मतलब अगर आप आज की डेट में देखेंगे तो हार्डली एनीथिंग है। पूरा का पूरा तीन साल का प्रोग्राम चार लाख रुपए में हो जाता है, जो छः बराबर की इंस्टॉलमेंट्स में दिया जाता है। और ये अच्छा जॉब मिलने के अंदर अंदर वन ईयर के अंदर उसकी पूरी कॉस्ट रिकवर हो जाती है। मतलब एक अच्छा पैकेज मिलता है तो चार, साढ़े चार, पाँच लाख रुपए साल का पैकेज में उसकी पहले साल की पूरी की पूरी कॉस्टिंग रिकवर हो जाती है। तो ना तो इसमें कोई हिडन चार्जेस हैं जैसे प्राइवेट इंस्टीट्यूट्स में होते हैं, कभी ये हो रहा है कभी वो हो रहा है, ना इसमें कोई अनफोर्सीन कभी भी रेडिली फ़ीस बढ़ाने का कोई कल्चर है, क्योंकि फ़ीस भी गवर्नमेंट इसको पूरी तरीके से देखती है। तो मतलब मैं ये कहूँगा कि अगर फिर भी इसमें कोई दिक्कत है तो करीबन करीबन 40 परसेंट सीट इसमें भारत सरकार की अलग अलग स्कॉलरशिप डिवीजन्स हैं, जैसे एमपीटास है मध्य प्रदेश का, प्राइम मिनिस्टर की अपनी स्कॉलरशिप है, states की अपनी स्कॉलरशिप है, जैसे बिहार हो गया, महाराष्ट्र, यूपी, अपने अपने ओबीसी की अलग स्कॉलरशिप्स हैं, एससी एसटी की अलग है, ईडब्ल्यूएस जो वीकर सेक्शन के होते हैं उनकी अलग स्कॉलरशिप्स है। तो मतलब कई फोर्टी परसेंट बच्चे तो ऐसे हैं कि जैसे सिर्फ सरकार द्वारा ही पढ़ाए जा रहे हैं और बाद में मतलब they really do very well.
तो थैंक यू सर. यहाँ पे डॉक्टर रोहित सर से हमने होटल मैनेजमेंट के बारे में काफ़ी कुछ जाना और आगे आने वाली इसी तरह की शिक्षा से जुड़ी न्यूज़ों के लिए बने रहिए Pradesh today वीडियो न्यूज़ के साथ। Shivang Dwivedi reporting, camera person Srishti Singh, Pradesh today.